SureShot Formula के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब का बटन दबा के सब्सक्राइब करें और घंटी को दबा के सेव करें रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे काम रूपिणी विद्यारंभम करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। ओम जय मां सरस्वती। नमस्कार दोस्तों, SureShot Formula के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। 29 जुलाई 2023 शनिवार का दिन है, दोपहर के एक बजकर तीस मिनट हो रहे हैं। इस वीकेंड स्पेशल वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं, जहां पर करते हैं हम गए हफ्ते का एनालिसिस और बनाते हैं आने वाले हफ्ते के लिए स्ट्रेटजी। पेन, पेपर या मोबाइल पे नोटपैड तैयार रखिए, क्योंकि जो भी लेवल्स मैं बताता हूं उनको आप प्रॉपर नोट करिए और वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप करके या उसके कुछ हिस्सों को मत देखिएगा। या तो वीडियो मत देखिए, यहीं पे रोक दीजिए, वीडियो बंद कर दीजिए, या इसको देखिए तो लाइन बाय लाइन पूरा वीडियो देखिए ताकि आपको समझ में आए कि मैं क्या कहना चाहता हूं, क्या बताना चाहता हूं, क्या संभावनाएं व्यक्त करना चाहता हूं। लेकिन एक बहुत ज़रूरी इंफॉर्मेशन, कोई भी डिसीजन लेने से पहले सेल्फ एनालिसिस या किसी सर्टिफाइड फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह जरूर लें, क्योंकि ये वीडियो किसी भी तरह से आपके लिए कुछ करने के लिए आपको दी जा रही एडवाइस नहीं है। ये जस्ट मेरा पर्सपेक्टिव है, मेरा व्यूज है, व्यू है जो मैंने चार्ट और अपने एनालिसिस के आधार पर बनाया है। तो कृपया इसके बेसिस पर बिना रिसर्च किए कोई भी डिसीजन आप ना लें। GOLD में मैंने डिटेल में आपको बताया है क्या संभावनाएं हैं, क्या हो सकता है, कौन-कौन से डेटा आने वाले हैं। आने वाला हफ्ता बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों डेटा के मामले में, क्योंकि यूरोजोन का डेटा आएगा सीपीआई का, उसके बाद फिर यूएस के बहुत सारे डेटा हैं, जॉल्ट्स का डेटा है ट्यूसडे को, फिर वेडनेसडे को जॉबलेस क्लेम का डेटा है थर्सडे को, फिर नॉन फार्म पेरोल का डेटा है फ्राइडे को। तो पूरा हफ्ता मंडे को छोड़ के, मंडे को चाइना के डेटा आएंगे, तो पूरा जो वीक है वो बहुत ही डेटा हैवी होने वाला है। अब इस वीडियो में उन सारे डेटा के बारे में मैं रिपीट नहीं करूंगा, तो जाइए GOLD का वीडियो आप देख लीजिए। शुरू के 3-4 मिनट मैंने डेटा के बारे में ही बात करी है, लिंक मैं यहां आई बटन पे दे रहा हूं। अब इस वीडियो में बात करेंगे चांदी के बारे में कि किसकी चांदी होगी, बायर की चांदी होगी या SILVER की। नहीं हुआ ये लेवल पार, अब मचेगा हाहाकार। क्यों कह रहा हूं, जो सेल में फंसे हैं वीडियो मिस मत करना, जो बाई करने की सोच रहे हैं वीडियो मिस मत करना। ऊपर में बाई में फंस गए हो वीडियो देख लो जी। नीचे में सेल में फंसे हुए हो, निकलने की सोच रहे हो, वीडियो देख लो जी। तो इस वीडियो में मैं सबके लिए कवर करूंगा, लेवल्स बताऊंगा और फेड के डिसीजन का क्या इंपैक्ट हुआ वो भी बताऊंगा। देखिए, SILVER में ऊपर में मल्टीपल फेलियर्स हो रहे हैं, ये बिल्कुल सही है। बार बार SILVER लेवल निकालने की कोशिश कर रही है, नहीं निकाल पा रही है, नीचे की तरफ जा रही है। लेकिन सच्चाई ये भी है कि GOLD के कंपैरेटिवली SILVER स्ट्रांग है। बिल्कुल GOLD के कंपैरेटिवली कंपैरिजन में SILVER स्ट्रांग है, होल्ड कर रही है। एक पुश SILVER को अस्सी हजार के ऊपर ले जा सकता है, इसमें कोई डाउट नहीं रखिएगा। जैसे SILVER ने अपना बेस सत्तर हजार के ऊपर जमा लिया है, खड़ी हो गई, जैसे साठ हजार के ऊपर खड़ी हो गई थी, पचास हजार के ऊपर खड़ी हो गई थी, तो आज दो साल हो गए खड़ी है, तीन साल मुझे लगता है तीन साल हो गए ना, हाँ 2020 में निकली थी, 19 में निकली थी, 20 में, और उसके ऊपर जम गई है, खड़ी हो गई आके। अब सत्तर हजार के ऊपर खड़ी होने की कोशिश कर रही है। तो ये जो जमना है, जहां पर मार्केट को देखिए एकदम से जो मूवमेंट आती है वो डिमांड नहीं दर्शाती, वो शॉर्ट कवरिंग दर्शाती है। लेकिन जब कोई लेवल कमोडिटी होल्ड करती है, वहां पे रुकती है, तो ये दिखाती है कि वहां पर उसको रिन्यूड डिमांड मिल रही है, रिन्यूड बाइंग मिल रही है, और उसी बारे में हम इस वीडियो में भी बात करेंगे। चलिए सबसे पहले हम आपको चार्ट पे लेकर चलते हैं और दिखाते हैं कि जो SILVER में वीकली जो वीडियो, वो वीकली जो बना है कैंडल, वो किस तरह की बनी है। कॉन्ट्रैक्ट में बता दूं आपको, सितंबर का कॉन्ट्रैक्ट है ये SILVER का जो करंट चल रहा है। हाई बना है छिहत्तर हजार एक सौ सैंतालीस, seventy six thousand one forty seven, लो बना है seventy three thousand two fifty. आप मेरा वीडियो देखिएगा जो मैंने फेड वाले दिन पोस्ट किया था, जाकर देखिएगा, मैं बोलूंगा नहीं। मैंने आपसे स्पष्ट एक बात कही थी और अभी भी मैं वही बात कह रहा हूं, बात को बदल नहीं रहा। एक लाइन एक बात कही थी मैंने, ये लेवल दिया था, ये लेवल दिया था, और मैंने आपसे कहा था कि जब तक तिहत्तर एक सौ होल्ड हो रहा है, जब तक ये तिहत्तर एक सौ होल्ड हो रहा है, SILVER में फर्दर गिरावट मत देखिएगा, ठीक है। ऊपर में जो मैंने रेजिस्टेंस दिए थे वो एक बार चेक कर लीजिए, seventy six four hundred, seventy six eight hundred important resistance बताया था, सेवेंटी सिक्स वन फोर्टी सेवन से मार्केट घूमते हुए दिखाई दी है। लेकिन ये सब मेरी बात पे मत जाइए, आप वीडियोस चेक करिए, वीकली वीडियो भी चेक करिए, और जो फेड वाले दिन मैंने वीडियो बनाया उसको भी जाकर देखिए। और आप जो कैंडल है, जैसे GOLD में कैंडल थोड़ी पॉजिटिव थी, लेकिन अगर SILVER में आप कैंडल देखेंगे तो ये वाली कैंडल थोड़ी सी नेगेटिव है, क्योंकि ये जो क्लोजिंग है वो हायर से नीचे की तरफ हुई है। और ये दोनों ही कैंडल, ये भी देखिए और ये भी देखिए, ये दो कैंडल्स निगेटिव हैं, केवल एक पॉजिटिव चीज इसके अंदर ये है कि इसने 73,100 को होल्ड किया। जिस तरह से स्विफ्टली मार्केट ने 73,100 को यहाँ पे निकाल लिया था, नीचे की तरफ नहीं निकाल पाई, लेकिन वहीं पे अगर 73,100 निकल जाता है तो फिर 72,400, और अगर 72,400 निकल जाता है तो फिर मार्केट जो है अपने लोज की तरफ जाना शुरू कर देगी, 70,500, 70,000 और इवन 69,400 तक भी मार्केट ड्रिफ्ट होते हुए दिखाई दे सकती है। तो दोनों चीज़ें हैं, दोनों बातें हैं, दोनों पॉसिबिलिटीज़ है, दोनों संभावनाएं हैं। जो फर्स्ट सपोर्ट है, मुझे कोई भी डाउट नहीं है कहते हुए, वो है मेजर सपोर्ट 73,100। मैं सपोर्ट की बात कर रहा हूं फर्स्ट। सेकंड बहत्तर चार सौ, और फुल एंड जो फाइनल सपोर्ट है नीचे की तरफ वो आता हुआ दिखेगा आपको कहीं 71,800 में। तो तिहत्तर एक सौ, बहत्तर चार सौ, इकहत्तर आठ सौ, और ये लेवल्स जो हैं वो कहाँ से आए हैं थोड़ा सा आप देखने और समझने की कोशिश करिए। ये देखिए, ये क्या होता है ना, जैसे जैसे रेजिस्टेंस टूटते हैं वो सपोर्ट बनते जाते हैं। अब मैं क्यों जो वो कर रहा हूँ तिहत्तर एक सौ की वकालत, वो इस वजह से कर रहा हूँ क्योंकि ये पहले रेजिस्टेंस था, टूट गया तो अब सपोर्ट बन गया। अब ये जहाँ से मार्केट घूमी है, अभी ये कोई बहुत इंपॉर्टेंट नहीं था, तो प्रोबेबिलिटी ये है कि नेक्स्ट वीक में मार्केट यहाँ तक आ सकती है। अगर ये लेवल तोड़ देती है तो फिर नेक्स्ट मैंने आपको दिया है 72,400, वो देखिए यहाँ पे आता है। और अगर ये भी टूट जाता है तो फिर मार्केट ड्रिफ्ट करके चली जाएगी कहीं पे इकहत्तर हजार यहाँ पे। ये फिर एक नेक्स्ट ब्रेकिंग पॉइंट है इकहत्तर हजार आठ सौ, सात सौ के आसपास। ये नीचे में तीन सपोर्ट आपको देखने के लिए मिल सकते हैं। अब मैं बात कर लूं थोड़ा सा रेजिस्टेंस की कि भाई रेजिस्टेंस कहाँ पे हो सकते हैं। तो देखिए रेजिस्टेंस थोड़े से नीचे, वो नीचे कह रहा हूँ, थोड़े नज़दीक नज़दीक हो सकते हैं। जो पहला, पहला रेजिस्टेंस होगा चौहत्तर चार सौ से छह सौ होगा फर्स्ट रेजिस्टेंस। सेकंड जो रेजिस्टेंस आएगा वो आएगा पिछहत्तर हजार दो सौ के आसपास, और थर्ड और फाइनल रेजिस्टेंस आएगा वो आएगा छिहत्तर हजार दो सौ, जो कि कैंडल का हाई है। तो ये तीन रेजिस्टेंस हैं। सपोर्ट मैंने आपको बता दिया, ये रेजिस्टेंस और सपोर्ट का ध्यान रखिए। लेकिन अभी सबसे जरूरी केवल एक बात का ध्यान रखिए, एक बात का, वो है तिहत्तर हजार एक सौ।
मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा हूं कि मार्केट इसके नीचे नहीं जा सकती, बिल्कुल जा सकती है, और अगर जाएगी तो कहां तक जा सकती है ये भी मैंने आपको बता दिया। अब थोड़ा सा जरा मैं उस पर ध्यान दे दूं। हाँ, ये देखिए, इसमें एक लेवल आ रहा है, क्योंकि मुझे लगा यार ये देखना थोड़ा सा ज़रूरी है। देखिए ये वाला जो एक लेवल है, ये 50 डे का ईएमए है, ये आ रहा है बहत्तर हज़ार सात सौ, ठीक है। ये देखिए, ये 50 डे का ईएमए, ये वाला लेवल, ये वाला जिसको मैं आपको दिखा रहा हूँ। और 50 डे का जो नॉर्मल मूविंग एवरेज है वो आ रहा है बहत्तर हज़ार एक सौ। अभी इन दो लेवल्स का ध्यान थोड़ा सा आप रखने की कोशिश करिए। मार्केट इस बार रुकी कहां पे है, ये देखिए, ये रुकी है इस पे 20 डेज के नॉर्मल एसएमए पे, 20 डे के एसएमए पे रुकी है। तो ये अगर लेवल, अब जो 20 डे का एसएमए है वो है 70, ये देखिए यहाँ पे 73,478, उसके नीचे फिर दिख रहा है रास्ता 72,100 और 72,500 का। 72,400 का मैंने आपको बताया है ये सपोर्ट, और उसके नीचे मैंने आपको बताया है 71,800 का। तो जो वो लेवल्स थे वो हवा में नहीं थे। मैंने कहा आपको दो तीन थ्योरी से चीज़ों को प्रूफ की जाए कि भाई हम एक जगह से नहीं, उनके रेफरेंसेस हमें दो तीन जगह मिल जाते हैं। आप अभी तो हमने चूंकि दो ही चीज़ें ढूंढी हैं तो दो में मिल गए। अगर आप और भी कुछ जानते होंगे जहां पर आपको समझ में आता होगा तो जाके चेक करिएगा। तिहत्तर एक सौ क्यों कह रहा हूँ, बहत्तर चार सौ क्यों कह रहा हूँ, सेवेंटी थ्री वन हंड्रेड क्यों कह रहा हूँ, सेवेंटी टू फोर हंड्रेड क्यों कह रहा हूँ, seventy one, seventy one eight hundred या सेवेंटी वन सेवन हंड्रेड क्यों कह रहा हूँ। आप अगर रेफरेंसेस जाके ढूंढेंगे आपको इन सारे लेवल के बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेफरेंस मिलेंगे। और मैंने जो GOLD में आपको तरीका बताया कि भाई आप कैसे आइडेंटिफाई करेंगे ये सपोर्ट है या ये रेजिस्टेंस है, ये होल्ड हो रहा है या नहीं हो रहा है, हमें वहाँ पे ट्रेड करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, इसके लिए मैंने आपको तरीका GOLD में दिया है, उसको जाके चेक करिए। और साथ ही साथ एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैंने आपको बताई है चेक करने के लिए, वो बताया मैंने आपको टाइप ऑफ कैंडल, कि भाई ये कौन सी कैंडल बन रही है, वो वाली कौन सी कैंडल बन रही है, जैसे ये कैंडल है, ये कौन सी कैंडल है, ये कौन सी कैंडल है। पिछले हफ्ते मैंने बताया था, बहुत से लोगों ने जवाब दिया और काफ़ी लोगों ने मुझे खुशी है सही जवाब दिया। तो CANDLESTICK पैटर्न्स कौन से हैं उनको जाके इस वीडियो के माध्यम से आप सीख सकते हैं। लिंक दिया हुआ है एंजल वन का, FREE COURSE है ये, कोई भी इसके पैसे नहीं है एंजल वन। और ऐसा नहीं है कि मैं ही ये कोर्स आपको फ्री दे सकता हूँ, बहुत सी जगहों पे आपको ये फ्री मिल जाएगा। मैंने जस्ट उसको समराइज कर दिया है। एंजल वन का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, जाइए एंजल वन के लिंक से अकाउंट ओपन कर लीजिए और 21 Magical CANDLESTICK का जो कोर्स है वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा।
ठीक है, उसके अलावा नीचे टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। टिप्स एंड ट्रिक्स के लिए ज्वाइन मत करिएगा, वहाँ पे आपको मैं शेयर करता रहता हूँ आपके साथ कौन से डेटा आने वाले हैं, कौन से इंपॉर्टेंट इवेंट्स होने वाले हैं, कई बार चार्ट क्या लग रहा है मैं वो वहाँ पे आपके साथ शेयर करता रहता हूँ। तो कई ऐसी चीज़ें हैं जो वहाँ पर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगी, कोई भी उसके चार्जेस नहीं होंगे। सबसे ज़रूरी चीज़ है कि आप अगर हमारे साथ होना चाहते हैं, हमसे जुड़ना चाहते हैं, जैसे जो वीडियोस डाले, कंटेंट डाले, ये सब जब मैं डालता हूँ तो कई लोगों से ये मिस हो जाते हैं। वहाँ पे क्या है, जैसे ही मैं वीडियो बनाता हूँ, उठाता हूँ लिंक और वहाँ पोस्ट कर देता हूँ। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, एंजल वन का लिंक दिया हुआ है, जाके उसको अकाउंट को ओपन कर लीजिए। और अकाउंट ओपन करने के बाद आप फॉर्म फिलअप कर दीजिए। फॉर्म फिलअप करेंगे तो आपको कोर्स जो है वो आपका Magical CANDLESTICKS का फ्री में मिल जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिए। इसी तरह से अपना प्यार बनाए रखिए, अपना आशीर्वाद बनाए रखिए, क्योंकि उसकी बहुत आवश्यकता है हमें आपका सहयोग करने में। तो लाइक बहुत हेल्प करता है। चलते चलते प्रभु की भक्ति से इस वीडियो का समापन करते हैं। ओम कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणत क्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। इसको आप इस, अ, इसको आप दोहराने की कोशिश करें, इस श्लोक को आप पढ़ने की कोशिश करें, इसको आप चैंट करने की कोशिश करें। एक अभूतपूर्व, अभूतपूर्व, अ, परिवर्तन आपको दिखाई देगा, एक अलग ही आभा आपको नजर आएगी। बहुत स्ट्रॉन्ग मंत्र है ये, बहुत स्ट्रॉन्ग श्लोक है ये। प्लीज इसका पठन जरूर करें। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।